Hello friend, welcome to my channel. Friend, आज के इस वीडियो में आज हम आपको एक कलर की डिज़ाइन बनाना बताएंगे। ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगती है, ये बनाना बहुत ही आसान भी है। इसको 5 मल्टीपल में हमने फंदे लिए हैं और 2 फंदे किनारे के लिए एक्स्ट्रा लिए हैं। तो फ्रेंड देखिए, इसको baby sweater में बनाइए, कोटी, कार्डिगन, कैप, कहीं भी बनाइए, सब जगह बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड देखिए, इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। किनारे का एक फंदा स्लिप किया और उसके बाद धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 1 2 3 4 5 6 7, सॉरी 5 ही फंदा बनाना है। 1 2 3 4 5, 5 फंदा उल्टा बनाएंगे और धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 1 2 3 4 5, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 1 2 3 4 5, धागा पीछे करके सीधा बुन देंगे। फिर आ गए अब हम दूसरी सिलाई पर। दूसरी सिलाई में हमें क्या करना है, एक फंदा उतार लिया, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा, 5 फंदा सीधा, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 2 3 4 5, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 1 2 3 4 5, धागा आगे करेंगे, इसको उल्टा बुन लेंगे किनारे वाला। अब तीसरी सिलाई में हमें एक फंदा उतार लेंगे, धागा आगे करके 5 फंदा उल्टा, 5 फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 5 फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा किनारे का सीधा बुना। फिर चौथी सिलाई में किनारे का एक फंदा उतार लिया, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 1 2 3 4 5, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 5 फंदा सीधा। ये हमारी जो है 4 सिलाई पूरी हुई, 4 सिलाई पूरी हुई। अब हम पांचवी सिलाई में हमें देखिए क्या करना है। किनारे का फंदा उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 5 फंदा उल्टा, 5 फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए हमारा जो बीच वाला फंदा, पांचों के बीच वाला, 1 2 3, तीसरे फंदे के सिधाई पर एक होल छोड़ा, 2 होल, 3 होल, चौथे होल में हमें यहीं से सिलाई कोच करके ऐसे धागा निकालना है। देखिए ऐसे धागा निकालेंगे, 5 फंदा सीधा बुनेंगे, 1 2 3 4 ये 5। फिर जो है उसी होल में से हम फिर धागा निकालेंगे ऐसे सिलाई कोच करके। देखिए देखिए थोड़ा ढीला ही बनाएंगे, बहुत टाइट नहीं होना चाहिए। इस तरह से धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, धागा पीछे करके किनारे वाला फंदा बुन लेते हैं। अब देखिए छठवीं सिलाई, छठवीं सिलाई में किनारे का फंदा उतार लेते हैं, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 2 3 4 ये 5, धागा आगे करेंगे और ये जो फंदा निकाले थे होल में से इसको ऐसे उतार लेंगे। उसके बाद 5 फंदा उल्टा, 2 3 4 ये 5, 5 फंदा उल्टा और ये जो होल से बड़ा फंदा निकाले थे इसको ऐसे उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, 5 फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, किनारे वाला फंदा बुन लेते हैं। तो देखिए 6 सिलाई हो गया। अब 7वीं सिलाई में देखिए किनारे का फंदा उतार लेते हैं, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, ये 2 3 4 5, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए हम ये जो निकाले थे बड़ा वाला फंदा, तो ये हमारा अगर हम ऐसे बुनते हैं तो फंदा बढ़ जाएगा। इसको और इस फंदे के साथ में हमें बुनना है, तो हम ऐसे बुन देते हैं बिना उतारे उतारे, ये ऐसे बुन देंगे। दोनों फंदा हमारा बुना जा रहा, बड़ा वाला भी और ये भी। देखिए ऐसे बुन देते हैं। फिर उसके बाद बीच में 3 फंदा बुनते हैं, 3 फंदा सीधा, और इसको अभी ऐसे सीधे बुन देना है। एक फंदा के साथ में बड़ा वाला फंदा ऐसे बुन देंगे। देखिए धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, 3 4 5, धागा पीछे करके इसको सीधा बुन देते हैं। तो फ्रेंड देखिए अगली सिलाई धागा जो है वो फंदा किनारे का उतार लेंगे और धागा पीछे करके 5 फंदा सीधा, 5 फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे। अब देखिए अभी ये वाले फंदे में हमें उल्टे के तरफ से इसमें हम गट्ठी बनाएंगे। इसको गट्ठी बनाने के लिए एक फंदे से हम 7 फंदा निकालेंगे। एक, इसको ऐसे ऊपर से लपेटेंगे, 2 3, ऐसे लपेटेंगे 4, इसी में फिर बुनेंगे 5, ऐसे फिर लपेटेंगे 6, ऐसे फिर बुनेंगे 7। सातों फंदे को हम बाईं सिलाई चढ़ाएंगे, ऐसे ऐसे हम बाईं सिलाई चढ़ाएंगे। देखिए अब फिर सातों फंदे को हमें साथ में बुन देना है। देखिए सातों फंदे को हम ऐसे साथ में बुन देते हैं। देखिए अब फिर ये जो है बीच में हम 3 फंदा बुनेंगे, 3 फंदा उल्टा, और इस वाले में भी फिर हमें गट्ठी बनाएंगे, एक में से 7 बनाएंगे। एक ऐसे लपेटा ऊपर से, ऐसे धागा लपेटेंगे, 2, फिर इसे बुनेंगे 3, और फिर इसी में लपेटेंगे 4, फिर इसी में एक बार बुनेंगे 5, फिर इसको लपेटेंगे 6, फिर इसी में एक बार बुनेंगे 7। 7 बार बुने हैं। अब सातों का हम एक कर देंगे, सातों का एक कर देंगे। इसको बाईं सिलाई पे ऐसे चढ़ा के इसकी हम बुनाई कर देते हैं। देखिए ध्यान रहे कि ये वाला फंदा इसमें ना जाने पाए, नहीं फंदा कम हो जाएगा। देखिए सातों का हम सातों फंदे को एक साथ बुन देते हैं ऐसे। धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, धागा किनारे वाला फंदा बुन लेते हैं। अब देखिए हम यहाँ गट्ठी बना दिए हैं, दोनों बड़े वाले फंदे में हम इसको गट्ठी बना दिए हैं। अब किनारे वाला फंदा उतार लेते हैं, 5 फंदा उल्टा, 2 3 4 5, धागा पीछे करेंगे। इसको हम 2 फंदा सीधा बुनेंगे, 1 2, 2 फंदा सीधा बुनने के बाद जो हमारा बीच वाला फंदा सेंटर का, बीच वाले फंदे में से हम इसी के सीधाई पर जिस होल में से ये दोनों फंदा बड़ा वाला निकाले थे उसी होल में से एक बार और बुनेंगे। सलाई ऐसे कोच करके बड़ा लूज फंदा निकालेंगे। तो देखिए ऐसे इतना बड़ा फंदा निकालेंगे। फिर 3 फंदा आपकी बार बुनेंगे, 1 2 ये 3, 3 फंदा। धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा। तो फ्रेंड देखिए अब हम 5 फंदा उल्टा बुनेंगे, 5 फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, किनारे वाला सीधा बुन देंगे। अब देखिए एक फंदा उतारा, धागा पीछे करके 5 फंदा उल्ट सीधा, 5 फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, 3 फंदा उल्टा। देखिए 3 फंदा उल्टा, और ये जो बड़ा वाला फंदा निकाले थे इसको ऐसे उतार लेंगे। फिर 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, 5 फंदा सीधा, किनारे वाला भी बुन लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए किनारे वाला फंदा उतार लेंगे, 5 फंदा उल्टा बुनेंगे, 1 2 3 4 ये 5, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए 2 फंदा सीधा बुनेंगे, 1 2। अब ये बड़े वाले फंदे को इस फंदे के साथ बुनेंगे, जो तीसरा फंदा है, तो हम इसको ऐसे बुन देते हैं, इसको ऐसे बुन देंगे। देखिए इसको ऐसे बुन करके 2 फंदा और सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, 5 फंदा उल्टा, धागा पीछे करके किनारे वाला भी बुन लेते हैं। देखिए एक फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करके 5 फंदा सीधा, 5 फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे। अब देखिए जो बड़ा वाला फंदा हम साथ में बुने थे, अब इसमें हमें फिर गट्ठी बनाना है। 2 फंदा उल्टा और इसी में हमें गट्ठी बनाना है, इस बड़े वाले फंदे में। तो इसमें हम 7 बार बुनेंगे, 1, एक बार लपेटा 2, 3, एक बार लपेटा 4, इसमें फिर बुना 5, एक बार लपेटा 6, एक बार फिर इसी में बुना। अब उसके बाद इसको बाईं सिलाई पे ले जाएंगे। ध्यान रहे गट्ठी हमें उल्टे की तरफ बनाना है। देखिए सातों फंदे को हम इस पर चढ़ा लिए और बुनते समय ये भी ध्यान रहे कि इधर का फंदा हमारा इसमें ना जाए, नहीं तो हमारा फंदा घट जाएगा। देखिए इस तरह से हम सातों फंदों को एक साथ बुनेंगे। सातों फंदे के एक साथ बुन करके 2 फंदा उल्टा, 2 फंदा उल्टा, धागा पीछे करके 5 फंदा सीधा।
5 फंदा सीधा, किनारे वाला भी बुन लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए ये डिज़ाइन, एक डिज़ाइन पूरी हो गई। अब इसके बाद हमें डिज़ाइन इस पर बनाना है जो हम उल्टा बुने हैं। अब के बाद ये हमें डिज़ाइन यहाँ बंद करके यहाँ उल्टा बनाएंगे और इस पांचों पर जैसे 5 4 सिलाई हम 5 उल्टा 5 सीधा 5 उल्टा बनाए थे, उसी तरह से अब यहाँ 5 सीधा 5 उल्टा 5 सीधा 4 सिलाई बुनेंगे। 4 सिलाई बुनने के बाद जो है इसको हम जैसे बीच वाले होल से निकाले थे तो यहाँ डिज़ाइन बनेगी, यहाँ डिज़ाइन बनेगी। तो फ्रेंड देखिए हम थोड़ा सा बना के रखे हैं, इसको हम आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए ये डिज़ाइन इस तरह से ऐसे कुछ बनती है। ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारी डिज़ाइन है, गुब्बारे के गुच्छे जैसी डिज़ाइन ये बनती है। ये बहुत ही सुंदर लगता है, लगता है कि बैलून फूल फुला करके इसमें रखा गया है। देखिए बहुत प्यारी प्यारी डिज़ाइन है। तो फ्रेंड अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा। अगले नए वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।